फ्रांस, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए। और एंटरटेनमेंट में क्या कब हो जाए पता नहीं चलता। रातों रात आप जिस स्टार से बात कर रहे हैं, सुबह अचानक से खबर आए कि यार ये तो इस दुनिया में रहा ही नहीं, तो यकीनत मानिए वो आपके लिए एक दहशत वाला पल होगा। जब आपको पता चलता है कि रात तो मैंने उससे नॉर्मल बात की थी, सब कुछ सही था, अरे उससे तो मेरी फ़ोन पे बात हुई थी, कल ही तो हुई थी, वो तो नॉर्मल था, अचानक से ऐसा क्या हो गया। देखिए, आप टीवी सितारों में देखते हैं कि जब शो में कोई मर जाता है तो उसकी उम्मीद होती है कि वो वापस लौट कर आ जाएगा या उसकी सर्जरी हो जाएगी, लेकिन अगर रियल लाइफ में कोई चला जाता है तो क्या वो आज तक वापस आया है? नहीं आया है। तो ऐसे ही मैं बात करने वाली हूँ आपके most popular show Rajan Shahi के शो anupamaa की, जो जस्ट अभी ही खबर आई है। जब मैंने मोबाइल ऑन किया और मैंने ये खबर पढ़ी तो मेरे से रहा नहीं गया और मुझे लगा कि मुझे अपने फैंस को भी बताना चाहिए, क्योंकि ना जाने उनके भी चाहने वाले कितने होंगे। मैं बात करूंगी anupamaa शो में काम कर रहे पॉपुलर एक्टर्स का अचानक से हार्ट अटैक से जो है निधन हो गया। कल रात जो है अचानक से उनके चेस्ट में पेन हुआ और अब वो उस दुनिया में नहीं रहे। हार्ट अटैक तो यार ऐसा हो गया है जैसे कि प-, 25 साल के बच्चे को हो रहा है, 60 साल के बच्चे को, आदमी को हो रहा है। वैसे वो 60 साल की उम्र में थे, बहुत हिट शो में काम कर चुके थे, लेकिन आज की खबर में यही है कि वो anupamaa शो में काम कर रहे थे। वो कोई और नहीं थे, वो ritu raj singh थे जो यशपाल का रोल कर रहे थे anupamaa में। अभी कुछ टाइम पहले ही anupamaa को रेस्टोरेंट में जॉब दी थी, जहां पे अभी तो उनके भाई पप्पी नजर आ रहे हैं, लेकिन रितुराज नजर नहीं आ रहे थे। जहां पे जो है anupamaa में एक न-, जो anupamaa अमेरिका में दर दर भटक रही थी, दर दर रो रही थी, गुंडे या मवाली उनके पीछे पड़े थे, उन दिनों रितुराज यानी कि आपके जो है यशदीप ने ही anupamaa को अपने रेस्टोरेंट में शरण दी थी। ऐसे में फैंस को तो ये लगने लगा था कि यशपाल और जो है anupamaa की जोड़ी बनेगी, लेकिन कुछ टाइम से वो शो में नज़र नहीं आए। उनका भाई जो है पप्पी नज़र आ गया, जो कहीं ना कहीं anupamaa को प्यार करते हुए नज़र आ रहा है। चलिए, ये तो जो सीरियल देख रहे हैं वो समझ जाएंगे, लेकिन यहाँ बात हो रही है यशपाल उर्फ रितुराज की, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। कल रात उनका हार्ट अटैक से निधन हो गया है। 60 साल की उम्र में थे। जहां पे उनके साथ रहने वाले स्टार या उनके आसपास रहने वाले स्टार या उनसे क्लोज में रहने वाले स्टार जो डेली उनसे बात करते थे, ये एट this time जो है वो बड़े शौक में है और टीवी की इंडस्ट्री में एक दुखद लहर छाई है। ऐसे में जब मैंने पढ़ा तो मैं खुद शौक हो गई। यकीनत है अगर आपने भी ये न्यूज़ पढ़ी होगी तो आपको भी कहीं ना कहीं झटका ज़रूर लगा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्या आप उन्हें वाकई ही पसंद करते थे। वैसे तो वो बेहतरीन कलाकार थे। मैं तो यही कहूँगी कि उनकी आत्मा को शांति दे और सब अपना ध्यान रखें।